तुम्यादाए द्रामा को इन बनने की आदत है और ऐसे लोगों से मुझे सक चलिए पिर से सवाई का द्वारा पढ़ गया तुम्हें कितनी बार मना किया है कि मेरे कमरे में मज जाया करो और अगर जाओ तो कम से कम मेरे पेपर को मत छेड़ो यार हर चीज यहां से वां कर दी तुम्हें कुछ नहीं मिल रहा मुझे मैं तुमसे बात कर रहा और तुम जा रही हूँ छोड़े मेरा हाथ मैं तुमसे बात कर रहा था मेरा हाथ छोड़े नहीं छोड़ूगा फिर लीव मेरे हैंड I won't You have to But I won't अरे, इसमें रोने की क्या बात है I'm sorry, छोड़ दिया यार बस दुबारा मेरे कम्रे में जाओ तो पेपर्स को Sorry उठ जाएए बिट्या काफी सुभा हो गई सेहनी कितनी बुरी बात है उठ जाएए बिट्या सब लोग आपका नाच्टे पर इंतिजार करेंगे कितनी बुरी बात है क्या सुचेंगे निकार आपा अरे हद करती हैं आप भी और आज आपने लियाकत भाई को बताया भी नहीं कि आप नाच्टे में क्या खाएंगी फिर दोड़ाएंगी उन्हें यहां महां उच्चेंगे कितनी बुरी बात है बिटे इस तरह नखरे नहीं करते सुभा सुभा उच्चें और बताये क्या खाएंगी नाच्टे में अरे सुनिये क्या हम आप भाग रही है जवाब तो दीचे अमी मुझे नाच्टे पर नहीं आना है और क्यों आओ मैं जो मुझे लेखते ही निगारापा को खुसा आजाता है उनका बस नहीं चलता खुन पीजाए मेरा सहर देखे मारते मुझे अरे अरे मैंने उनका क्या बिगाड़ाएंगी अमी तो कोई अपने दुश्मन के साथ भी नहीं होता है चलिए जाएंगी बेटे उनक अपना घर है निगार की मिज़ाच से हम सब अच्छी तरह आखे थे एक तो आपके अबबा ने आपको जो ये किताबों में जोग दिया ना असली दुनिया ऐसे ही होती है पिटे रिष्टेदार बेहन भाई आप उसमें लड़ते जगड़ते हैं अपने ऐसे ही लड़ते हैं और फिर एक हो जाते हैं लेकिन वो तो मेरी अपनी नहीं है इस घर में अपनी जगा बनाने के लिए सब को खोश रखना पड़ता है मुझे लेकिन मेरी खुशी वो तो बिलकुल बेवाईनी है ना साथ मुझे तो पता भी नहीं के मेरी खुशी है क्या जैनी आप तो समझदार है ना बिट्या निकार को अपनी वालिदा की मौत का अब तक खंब है और जिन हालात में आपके अबबा की और मेरी शादी हुई उसमें बच्चे अपसर ऐसे भीव करते हैं बिट्या अम्य खंब तो मुझे होना चाहिए उनका अपना घर बार सब कुछ है मुझे देखें किसी के घर में रहना पढ़ रहा है मुझे जबसे वो आई है इसी बात को तो आपसास दिला रही है मुझे ये घर आपका है जैनी नहीं है ये मेरा घर मी जानती हूँ मैं इस बात को अच्छी तरह से पाजी अच्छा ठीके बस हो गया जाए ये मुहादो कराया और ये बात कैसी को बता नहीं चलने चाहिए आरे हूँ जाए ठीक हो ये चलिए आज नाश्ता बाहर ही करते है और क्या हूँ अज जहनी कमरे में क्यों इस तरह बंद है अरे बस ऐसे तबेद तो ठीक है ना उसकी खाती वादी कुछ है नहीं तबेद कैसे ठीक रहेगी रहने दीजे उनको बाजी मुझ ऐसा क्यों लग राया अब मुझसे कुछ छुपा रहे है अरे मैं आपसे क्यों कुछ छुआँगी चलिये चलिये सब को देर होगी हाँ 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 अरे कि मनकी सगी उठी तो आते हैं तो मुझे मना कर लेकर जाते हैं लेकिन शेयरी भाई को भी कोई परवा नहीं है तो नहीं मैं यहां क्यों हूँ है यह मैं है तुभी उठी मैं बिल्कुल नानी की शकल हूँ है नहीं वाखी ताबिन्दा और तुम्हारे रक्ष मिलते जुद्धे हम रुटिया जैनी तुप कम बाई अब आठ बच गया ना आपको बुक पढ़के सुनानी थी अहाँ अब अब ऐसा करें आज इसको विकेशन देते हैं हमें फैमिली टाइम स्वें करते हैं तुरा साथ अब अब यू सै ठीक है भाई फैमिली टाइम फैमिली टाइम तुम्हे रिलाक्स करो मैं भी हॉलिडे पोरू हूँ इनोग साथ कुछ पर कुजारते हैं ठीक है तो फिर आप आप जाये जैनी हम मिलते हैं छुए मुझा जाए अब तुम्हे क्यारते हैं यह टस्वीर देखो यह गिए अब तुम्हे तुम्हे नाज भात मोटी लगरी अब के यह जो तेए इनी मोटी तुम्हे यू झाल झाल था उन्यकाव झाल इवा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कहा दो दो यह सिरिफ ट्राफ्टिंगा कमाल है तुम स्मेल करके देखो, कोई कुछ बूह नहीं आएगी तुम अमेजिंग यहाँ ऐसे कोई भी रद्य अमल जिसमें मेहनत द्रिकाल सरूरी नहीं कि फित्री हो किसी भी प्लान को जड़ सर उखाड के कहीं और लगाया जा सकता है लेकिन गैरंटी नहीं दी जा सकती कि वो फलेगा फूलेगा बढ़ेगा या नहीं अल्ला की कानूं में मेहनत नहीं है यह नहीं दो लॉव फ्ली स्ट एफ़र्ट्स एक पीज और लाकों पल पर मेहनत तब होती है जब क्राफटिंग होती है जैसे नाना करते हैं उनकी तो यही कोशिश होती है किसी तरह हम जैनी को इस फैमिली का हिस्सा बना ले जैसे क्राफटिंग करके ये औलिव के दर प्रमने औरिंज लगा दो सार्फ तो में बौट छोटी बात किये है तुम शाएद अबाग के फिस्टम को चानते नहीं लेकिन मामो अपनी अम्मी के दुख को समझता हूँ आपनों को समझ क्यों नहीं आती ये उनका लॉफल घर है उनके बाप का घर है और वो ये चेंज एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं है आप उन पे प्लीज प्लीज जवरदस्ती इंदोस्ना करें शीज बन थू सो मच और नोबड़ी सीम्स तो अंडर्स्तान दाट है मामो उनकी असली फैमली आप और नाना है और उनकी वज़ा से वो इस घर में नहीं आ सकती कमसकम जैनी की जगा तो नहीं बनती इस गर मुझे अनी मा को दुख देना अच्छानी लगता I don't like it when she cries साहर, I understand मैं समझता हम लेकिन जैनी जैनी बहुत ही अच्छी लड़की है मामों जिंदगी में बहुत सी चीजें होती हैं जो अच्छी होती हैं लिखे हैं में उनकी जरूरत नहीं होती है It's that simple आपको मेरे वुजूद को थापत करने के लिए इतने सबूत देने पड़ते हैं जिस दलील से आप मुझे थापत करते हैं उसी दलील से मुझे रद भी तो किया जा सकता है बलके रद कर दिया गया है हर बार आप घंटों आपसे मेरी एहमेद पर पात करते हैं अब वो समझती हैं जिसे मैं कोई दवा हूँ जिसे पीने के बाद घंटों मुझे का मज़ा कड़वा रहते हैं एक यसे मापसे में रहते हैं कर दो कर दो अशा जिस यिसे ट्स आपसे कर दाए क्या बात है बहुत खुश हैं आज पेरों में लोशन लगा दू ने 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 उसकी जरुवत थी है वो बच्चे और निगी पासी थे किसे ने बाल बना दिया किसे ने लोशन लगा दिया ज़रुत दिया उसकी ऐसे भी जाहिर बहुत जहीन और समझदार बच्चा है बहुत जहीन है माँ को भी समझता है अपनी अच्छी तरह बरके मुझे भी समझा रहा था कि निगार का दिल बहुत अच्छा है शीशे की तरह साफ है ठीक ही कह रहा था ऐसे भी उसे शुरू इसे तबच्छो की ज़र्गत थी आपकी बेटी हैं हक तो मांगींगी हाँ वो शेरी और निगार कही डिनर पर जा रहा है आप भी चली जा अब आप जा रहे होते तो कोई बात थी नहीं वो किसी ओपन एर रिस्टोर पर जा रहा है मुझे नजला हो जाएगा मेरे खाल से जैनी जादा एंजॉय करेगी जैनी का तो कोई मूड नहीं था और साहिर भी शाम को ये सो गए थे पता नहीं शाम से उठे भी है की नहीं ये बेवक्त का कहसा सोना वही हाँ देखे तो अक्सर बेवक्त सो जाते है मुझे सुबा कॉलेट जाना है मुझे नेंदा आ रही है सब्बाख खेर सब्बाख खेर सब्बाख खेर सब्बाख खेर सब्बाए सब्बाञप सब्बाए अजयाँ! अजयाँ! ची होवोची? की हीवोची? अजयाँ! साहिर को नेंद में चलने की आदा थे बाजी जाक रहे थी वो तयार थे जूटे पहने वे थे उन्होंने मैं कैसे यकीन करनों जो आप कह रही है उसने आज से पहले कभी ऐसा नहीं किया आप कह रही है कि मैं छूट पूल रही हूँ मैंने अपनी आखों से देखा है निगार लियाकत भाई तक को आवाज गई है आपको अंदाजा है कि इबात अगर इस कमरे से बाहर गई तो क्या हो सकता है मैं आपसे कह रही हूँ ना उसे नेंद में चलने के आदेता है मैं आपको उसकी रिपोर्ट्स दिखाती हूँ हेलो आप आप कहा है अरे आमिर भाई भी डूंड रहे है आपको परिशान हो रहे है हाँ ठीक है मैं आड़ी शेरी का फंद अगर उसे सरा भी शेक हो गया तो बहुत प्रॉब्लम हो चाएगी प्लीज अमी वाब के सामने जूट बोले जा रही थी और आप प्लीज खुदा खुदा करके घर में सुकून आया है आप मसलिहत से काम लेचे थे मसलिहत अगर यही सब कुछ मैं करती तो अगर मैं आपके चली जाती साहर के कमरे में यह लग तो मुझे घर से निकाल देते हैं अमी तब क्या होती आपके मसलिह दोनों सुर्तों में बदनाम लड़की होती है बिटे वो लड़की है जिसका बाप मर गया हो जिस लड़की के सर पे बाप का साया नहीं होता न उसका बंद कमरा भी बाचार बन जाता है फिर जैनी अमी सिर्फ मैं एक उमर के के से यादाए तुम यादाए जब भूले पिसरे यादाए तुम यादाए जब भूले पिसरे यादाए जब एक भादाए मामा जलो बटे लाई मुझे लेन बैक्रपा देता नहीं बटे आप ते करीफ ना करो मैं ले जाओंगा खुदाफीस खुदाफीस जयना हुना यादाए इस एक आप आजी नाश्रा कर लिज़े इस ओके आम इस दूखे बटाफीस क्या हुआ है? बटाफीन बटाफीन याटीन हुआ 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 है वो गुजरी कहानी यादाई जब यादाई वो गुजरी कहानी यादाई वो अपने जमाने यादाई तुम यादाई अरे आज नानी की याद कैसे आ गई मेरे बच्चे को? अरे भाई वैसे तो कभी हमारी याद तुम्हे नहीं आई और अब मामू को फोन करके बुलाया आने के लिए अमें ठीक है ना? ठीक है अपा से पूछ कर आई है ना? नानी अब आपके पास आने के लिए भी उनसे इजाज़त लेके आना पड़ेगा अरे नहीं नहीं बेटा आपका अपना घर है अमा ठक गई होंगी यह आप ऐसे करें बेटा आप मुहा दोलें फिर हम खाना खाते हैं ठीक है? इदर चली जाएए आखर बात हुई क्या? कुछ बताया इन्होंने उदर महताब का फोन आए वो अलग पर रिशान हो रही है कह रही है कि बहुत ख्याल रुखिये गए नहीं मा मुझे तो कुछ नहीं पता बस काफी घबराई हुई है इत्वाक से मैं कराची में था इसलिए साथ आगई लेकिन घर में क्या बात हुई है उसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता इससे पहले तो कभी ऐसा नहीं हो रहा शादी के शुरू शुरू में तो खेर समझ में आता था पर पिष्टे दस बरस से तो हर चीज भी कुछ ठीक थी क्या बात हो गई होगी मा क्या कह सकते हैं लेकिन बच्ची हैं कुछ तेर इनको अकेला छोड़ दें ठीक हो जाएंगी मैं समान रख रहा हुँ बीबी चाय यहीं लाद में जी लेकिन जहने बीबी चले गएंगी आप कौन को रोकना चाहिए था और निगार बीबी का जरभाई यहा उसकी वजासे तो कोई भी जा सकता है इसा तो कई बार हो जुका है और आप तो कह रहे हैं ते कि निगार बीबी में बदलाव आ गया है वो तो इस गर में आपका वोजूदी बड़ी मुश्कित से बरदाश कर पा रही है जहनी तो पर बच्ची है निगार तो चले जाएंगी लिए आप रही है जो तो इस वक्त इस बात की फिक्र है कि आपके साहब उठकर मुझसे पुछेंगे तो मैं उनसे क्या करोगी जहनी को भी देखियो बगयर मिले में चलेगी टेंगे तो क्यामत मुचाते हैं जहनी तो बच्ची है मान जाएंगी लेकिन इस तना तो घर का महौल खराब हो जाएका ना माफ कीजेगा बीवी जी आपको उन सबसे जादा उस बच्ची की फिक्र करने चाहिए कर बच्चों पर तबज्जा न दे जाए तो बच्चे बागी हो जाते हैं अच्चा राधी जीट अच्चा राधी जीट देखां कितने अच्चे है ना ये कौन है पिता ये आपके अबा हैं लेकिन ये तो मेरे अबा नहीं है ये जान ये आपके दूसरे अबा हैं आपके अमी की शादिय होगी फिर आप बड़े सारे घर में जाके रहेंगी लेकिन मैं तो इनको नहीं जानती जान जाएंगी मेरे बच्चे और आपको पता है उस नए वाले बड़े घर में आपकी एक बहन है और एक भाई भी है बहुत इच्छा लगेगा आपको फिर ये तस्वीर ले आई या मैंने आपसे कहा है ना मन नहीं करनी है मुझे कुछ शादिवादी पागल मत बनिये मेरे बाद क्या होगा आपका क्यों मेरी मर्जी के बगएर फैसले किया रहे हैं आप रो मैं जिन्दा हूँ अभी बेपाल लूँगे अपनी बेटी को सिर्फ कमाने से तहफूस नहीं मिलता आज मैं हूं कल नहीं कल मेरी आंख बंद हो जाएगी तो क्या होगा यही थाविल पेश किये जाती है आप नहीं करनी है मुझी शादी मैंने फैसला करती है अगले जुबे को आपका निकाह है अबाक पिसले दू अचे हैं मैं और तो यह लड़ी पाजी की बेड़ी है इसका नहीं कांगी कांगी है यह दूनों बचे जाना और साहर ये तुम्हारा हुने तुम्हारे सदे भंजे-भंजे निकारा अपन भूस कोई साथ नहीं पढ़ता है पढ़ता है, सदद जद होता है, और सदे कुछ नहीं होता अरे, ये तो अपर की अदाद भी नहीं है जैनी बेटा, महताब का फोन है बच्छे, आएए आएए जैनी बेटा अरे आएए जैनी बेटा, किसनी देर लगा थी आपने आने में कब से मामो मानी बैठे बें इंतुजार कर रहे थी आएए बैठी अरे आज तो मेरी बच्ची के पसंद के खाने बने हुए हैं ये ले बस आना भई इनको तरह रोटी दे दीजे जी अच्छा अब बताईए अम्मी कैसी है अब तो अच्छी है न और भई वो निगार, शेरी वगएरा सब ठीक है बड़े ही नेक लोग है अरे ना खुरूर ना तकबर अला ने मेरी महताब को पूरा कुमा दे दिया शुक्र है उसकी साथ का अच्छी सिर्फ यही ना के मेरे अबबा मर गय थी मेरे कोई घर नहीं था क्या हुए जैनी बात क्या है किसी को मेरी बिलकुल परवा नहीं है सब शेरी और निगार के गुंबार है नहीं बेटा नहीं ऐसा नहीं है देखिया ना आपके अबबा ने आपको अपनी बेचियों की तरह पाला है बेचियों की तरह होने और बेटी होने में बहुत फर्क होता है नाने और यह फर्क मैं खुद देखकर आई आप तो मेरी अमा की भी अमा है अज़े नहीं है अग्लीफ उन सबको है मुझसे अनके रास्ते का वो पत्थर थी जिसे बार बार सबको डुकर लग रही थी पत्थर में तो इतनी जान भूटी नहीं कि वो रास्ते से हट जाए मुझ में थी सो मैं हट ले अमा अरे मैं महताब को फोन करता हूँ आखिर उस घर में हमारी बच्ची के साथ क्या हुआ है नहीं नहीं आप बिल्कुल फोन ये करेंगे इस वक्त अमा क्यों देखिए इस वक्त हमारी मुदाखिले बिल्कुल मुनासिब नहीं मैं आपको क्या पता महताब कितने महाजों पर लड़ाई है नहीं इसरुत वेकी होगी मैं मारी बच्ची इसरुत इतनी डिस्टर्ब्ड है हालत देखी आपने उसकीा बात-bात पर रो हो रही तक देखिये इन पास मैं हुएं आप हैं और महताब के पास कौने भाला? कुछ तो अपनी बेहन का सुचिए, ये तो बच्ची है, अकल से काम लीजिए, बच्ची के साथ बच्चा मन जाएंगे क्या आप? वो चाओं जहां पर दूप भी कम कम आती थी वो चाओं जहां पर दूप भी कम कम आती थी उस पेड के साएं यादाएं, तुम यादाएं उस पेड के साएं यादाएं, तुम यादाएं शरीम आओ, मौसम भी अच्छा है, कहीं पिग्निक पर चलना है? हाँ, चलेंगे, जरूर चलेंगे. तर अब ही सेनी नहीं है ना, दो चाओ दिन में वो आजाएगी, फिर उसको साथ लेकर चलेंगे. मुझे समिज में नहीं आ रहा है कि अतना इंपोर्टन्ट क्यों है कि जैनी हमारे साथ चाहे? वेल, इंपोर्टन्ट है, क्योंके जी से फैमली, जैनी वैसे भी राइग मोट फील करती है, उसको छोड़के चले जाएंगे तो अच्छा नहीं लगे, इस ते साथ लेके जाएंगे उसको. ये बात तो है, I don't know why everyone so mean to her. इतनी सी बात हुए है, ये ऐसी तो कोई बात नहीं है, अम्मा के बाविला मचाएं, आप तो बस रहने ही वीजे, वो कितनी गुनी है, इसकी गवब मैं हूँ, सरास भी उसको महताब का ख्याल नहीं है, इस उमर में बचे कितने खुदगर्स हो जाते हैं, ये ही बात तो मैं मैं कह रहे हैं, अरे भाई मैं आने से पहले सोचना चाहिए था, अबा से इजासत लेनी चाहिए थी, वो तो बस बोरिया मिस्तरबांद और निकल आई वहां से, और आप भी ले आए उन्हें, अरे भाई सगें बाप के घर में भी उंचनी छो जाती है, तो इसका क्या मतलब अपने घरी छोड़ कर चले आई क्या, हज़ कर दी आपने, ये जो हिमत अफजाए किया न आपने उनकी, ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई, पीचारी मेहतर, उसकी पोजिशन कितनी आपबड़ वी होगी, हां बिल्कुल, अच्छा हां, वो यूसुफ साब बता रहे अब खुद ही बताईए, कि आखर इस सारे में इनके नखरे कौन उठाता फिरेगा, सोची, रिष्टा होता है हो, नहीं होता ना हो, ये भी को बात हुई, अब रिष्टा जोड़ा है यूसुफ साब ने, तो उनसे हम पूछे भी नहीं कि क्या हुआ है, अपनी समयधारी प वहां से रोती हुई आई है, लाहुल वला कुट, आप लोगों को अपनी पड़ी हुई है, वो बच्ची का कोई ख्याल ही नहीं, बेटी है हमारी अरे भी जाईए, सब्भालिये उन्हें, ये इस वक में गुस्सा आया हुआ है, इनको खामखाया लड़ाई हो जाएगी हलो, हलो महताब, अली एहमद बोल रहा हुआ, कैसी है आप, जी बहीं, मैं अच्छी हूँ, सामेकू, वा अलेकूम, अससलाम, अभी आपने बच्ची की खबरी नहीं ली, नहीं, मेरी बात तो हुई थी बहीया, मैं मस्रूफ थी जरा, देखिए, बच्ची खुश नहीं है, आपके शोहर ने क्या कहा है उने कुछ, बच्ची पागल तो नहीं है कि वोटके यहां पर आगी, नहीं भी आप, उमको तवज्जो नहीं मिली, शायद घर में महमान आए में, इसलिए, आप क्या सही कह रही है, देखिए, यहां पर उसको मुझे रखने में कोई प्राब्ल तुमुष ए, ताइनक यू अम्मी, अमी की तब्यट को क्या हुआ है? अठेके खुदा आफची लाइद, किससे बात हो रही है? भाइया थे, अम्मी की तब्यट का बता रहे थे, आप, अब्रॉत हकुझ ओर्व प्राब्ली तो, आप खुछ चली जाती हैं न, जहीं को क्य सब्सक्क्राइद जी हलो मैताब बोल रहे हूं जैनी है जी है जैनी जैनी बेटा जी माम बेटा वो मैताब का फोन है आपके लिए जी हाँ बेटे वो आपके अबा की ना अद्बाल वाली किताब मिल रही है ना उनका राइटिंग पैड ना कलम कहां रखी हैं सब चीज़ें गराज में रखी है उनको रात की दवा भी दे दी जएगा सिर्फ दो गोलियां बची है और मंगवा ली जएगा आच्छा ठीके ठीके बिटे थैंक यू मेरी बात कराना मैं पूस्ता हूं से हलो जैनी हलो यह तो लाइनी ट्रॉप हो कि सिगनल्स का प्रॉबलम है वहां मैं खुद करा दूंगी थोरी देर में दुबारा एक जीक सब्सक्राइब नहीं आरा क्या करा हूं अपना फोन भी यही चोड़ गई है मैं एक घर पर ट्राय करता हूं तुमारे तो हवासों पर सवार हो गई है जैनी फोन नहीं उठा रही तो ना उठाए बत्तमीज लड़की है तुम कहो तो उसे ले आते हैं इसी बाहने है दरबाद भी देख लेंगे मैताब काफी टेंस लग रही है प्लीज शेरे तुम कोई नहीं बाते ना सीख लेना कोई जूरत नहीं है तुम्हे उस लड़की के साथ कहीं अकेले जाने की कल को किसी ने अलजाम लगा दिया तो बस तुम दुनिया वालों की सुनो एक कांच से और निगू घर की बच्ची है इस घर की बच्ची राना है तो पर जैनी कौन है सोतेली भी नहीं सवा सोतेली ना महरम हो तुम उसके लिए ठीक तो मुझे आपकी समझ में नहीं आती आपको प्रॉब्लम क्या है उससे आपकी बेटी से थोड़ी ही बड़ी होगी वो फिर भी आप अर बात को लिक्याट पॉसनल हो जाती है इतनी जलिसी न अच्ची बात नहीं है आणि आप ये क्यों नहीं समझते के हमारी जिम्मेदारी है जैनी जिम्मेदारी वो अपने ददिहाल की है यहां जोग को चल रहा है मुझे अच्छी तरह समझ में आ रहा है हम दर्दी अकठी की और शुरू कर दी ड्रामे बाजी अजीब मा है जिसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है और दूसी तर दोनों मावेटी को कोई काम दंदा भी नहीं है बस लुटाए जाओ दहन दॉलर टाइम इस लड़की पर I'm sorry परे आपकी सारी बाता सोने में ना मैं इंट्रेस्टेड नहीं हूँ और आप इतनी तंग नजर हूंगी में कभी सोच नहीं सकता था And seriously mark my words If this is your attitude nobody's going to accept it No one क्या हो गयने तुम इन सबके इनके हाल पर छोड़ क्यों नहीं देते वैसे भी जब से तुम आई उसे टेंशन्स पहला रहे